हेलो दोस्तों, let's crack it की एक्सप्लेनर सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्लांट ब्रीडिंग की कुछ टेक्निक्स के बारे में, जो कि हाल ही में न्यूज़ के अंदर में भी आई और आपको समझने में भी दिक्कत होगी, तो मैं इसको जो है वो आपको आसान भाषा में समझाऊंगा। ये टेक्निक का नाम है आपका साइट डायरेक्टेड Nuclease टेक्नोलॉजी, इसको इन शॉर्ट कहते हैं SDN। इसके तीन टाइप होते हैं, SDN-1, SDN-2, SDN-3। तीनों में अंतर समझ में आएगा और जो भी कॉम्प्लेक्स इमेजेस से रिलेटेड होती हैं वो सब भी आपको आसान भाषा में यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि आखिर ये सिस्टम है क्या। तो आपको पता है कि there are several genome editing technology जिनका इस्तेमाल मेडिकल के अंदर में किया जा सकता है, और यहाँ पर हम पर्टिकुलरली एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर में जीन टेक्नोलॉजी की बात यहाँ पर कर रहे हैं। ओके, तो जीनोम एडिटिंग के अंदर में हम करते क्या हैं कि हर एक जो आपका एलिमेंट है उसके अंदर में आप देखो कि जीन्स पाए जाते हैं, चाहे वायरस हो बैक्टीरिया हो, उसके अंदर में या तो आरएनए होगा या डीएनए होगा। तो हम क्या करते हैं कि उस जीन के अंदर में एक कट लगाते हैं और उस कट लगाने के बाद जो अनवांटेड पार्ट है उसको हटा देते हैं और उसकी जगह जो ज़रूरी पार्ट है उसको ऐड कर देते हैं। This is genome editing. Okay, तो ये सिंपल इतनी सी टेक्नोलॉजी है, फिलहाल इसको समझना आपके लिए ज़रूरी है। ओके, अब इससे क्या है कि हम भाई इतना सब काम कर रहे हैं तो ये हम इसलिए तो करेंगे नहीं कि अनवांटेड चीज़ें हमें हासिल हो जाएं, मतलब हम अच्छे से बुरे की तरफ तो जाएंगे नहीं, कुछ बुरा हो रहा होगा तो अच्छा करने के लिए हम इस टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो जनरली ये जो टेक्निक्स हैं वो आपकी क्रॉप इंप्रूवमेंट के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। किसी फसल में कोई बीमारी लग गई हो तो उसके जीन्स में से उस अनवांटेड पार्ट को हटा करके या तो कुछ हम ऐड करेंगे या फिर कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। तो कुल मिला के काम जो है वो क्रॉप को अच्छा करने के लिए, उसकी यील्ड को बढ़ाने के लिए ये काम किया जाएगा। कभी-कभी क्रॉप की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए भी इस तरीके के काम जो हैं वो यहाँ पर किए जाते हैं। ओके, तो बहुत सारे यूज़ हैं इसके एग्रीकल्चर के अंदर में। इसमें हम पौधे के अंदर अगर कोई भी ट्रेट यानी कि उसकी कोई भी क्वालिटी को बढ़ाना चाहते हैं, जैसे क्लाइमेट चेंज से बचने के लिए उसमें एडेप्टेशन वगैरह की कुछ गुण जो है वो डालना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं। Biotic stress like high temperature को भी झेल सके, हाँ, ऐसा पौधा तैयार करना चाहते हैं तो उसके अंदर में उसके जो जीन्स हैं उसको चेंज कर देते हैं। ज़्यादा यील्ड आपको चाहिए तो आप उसके अंदर में चेंजेस कर लो। ऑप्टिमल प्लांट आर्किटेक्चर खड़ा करना है या ग्रेन की क्वालिटी को इम्प्रूव करना है, उसके अंदर में न्यूट्रिशन का कंटेंट बढ़ाना है या सेफ प्रोडक्ट तैयार करने हैं। ओके, तो ऐसा कुछ भी करना है तो आप जीन एडिटिंग कर सकते हो उस प्लांट के अंदर में। ओके, एक चीज़ और याद रखना कि आप सारे के सारे गुण जो हैं वो एक ही प्लांट के अंदर में नहीं डाल सकते जीनोम एडिटिंग के ज़रिए। अगर आपने ऐसा करने की कोशिश की तो हो सकता है कि किसी डिफरेंट तरीके की जो डिजीज़ है उसका यहाँ पर जन्म हो जाए और वो पूरी की पूरी जो फसल है उसको यहाँ पर बर्बाद कर दे। ओके, तो कुछ चैलेंजेस जो हैं वो हमेशा जीनोम एडिटिंग के अंदर में रहते हैं। ओके, तो ऐसी ही जीन एडिटिंग की कुछ टेक्नोलॉजीज़ प्लांट के अंदर में इस्तेमाल की जाती हैं, जिनको हम प्लांट के अंदर में जो ब्रीडिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं उनको कह सकते हैं। ओके, प्लांट ब्रीडिंग की टेक्नोलॉजी है और इसमें से एक टेक्नोलॉजी जिसका नाम है साइट डायरेक्टेड Nuclease टेक्नोलॉजी, इसकी बात हम यहाँ पर करने वाले हैं। इन शॉर्ट इसको SDN technology यहाँ पर कहा जाता है।
अगर हम इस टेक्नोलॉजी की बात करें तो ये टेक्नोलॉजी दो सिद्धांतों के बेस पर वर्क करती है। सबसे पहला ये है कि हम डीएनए के अंदर में कट लगाएंगे और दूसरा ये है कि वो कट जो है वो प्लांट के द्वारा ऑटोमेटिकली जोड़ लिया जाएगा। ओके, तो दो सिद्धांत जो हैं वो इसके ये आपको निकल करके आते हैं। मैं और टेक्निकल भी बोल सकता हूँ लेकिन इतना सफिशिएंट है ना कि SDN जो है वो दो प्रिंसिपल पर वर्क करेगा। डीएनए में हम कट लगाएंगे यानी कि हमारा काम होगा और बाकी उसको जोड़ने का काम जो है वो प्लांट अपने आप कर लेगा। देखो क्या लिखा हुआ है, तो अब थोड़ा सा इसको देखने की कोशिश करते हैं कि ये जो SDN technology होती है ये दो सिद्धांतों पर वर्क करती है। सबसे पहले डीएनए में कट लगाएंगे और प्लांट जो है वो इसको नेचुरल तरीके से, हम नहीं कर रहे उसमें, नेचुरल तरीके से उस डीएनए को रिपेयर कर लेगा। ओके, वो इस ब्रेक को देखेगा कि किसी ने इसमें कट लगाया है और फिर जो है वो इसको रिपेयर कर लेगा, जो भी उसके अंदर में एंजाइम्स वगैरह वर्क कर रहे होंगे उनके ज़रिए। ओके, तो गोल ये है हमारा SDN technology का कि हम एक टारगेटेड जगह पर डीएनए में कट लगाएंगे यानी कि ब्रेक लगाएंगे जिसको डीएनए ब्रेक। ओके, और फिर जो है जो प्लांट होगा वो अपना नेचुरल तरीके से इसको रिपेयर करने का काम शुरू कर देगा। ओके, अब ये कट लगाना क्यों है? मैंने बताया कि अलग-अलग चेंजेस अगर लाने हैं तो ये कट लगाना पड़ता है और कट लगाने के बाद आप तीन काम कर सकते हो। या तो उसके अंदर में अ, अ, कट लगा दिया तो कुछ पार्ट हट गया, ठीक है, कुछ पार्ट डिलीट हो गया, या तो आप कुछ हटा सकते हो। जी, डीएनए की भी अपनी पूरी संरचना होगी, डबल हेलिक्स होगा। ओके, उसके अंदर में आपने कट लगा दिया, कट लगा करके कुछ अनवांटेड पार्ट्स हैं उनको हटा दिया और कुछ नया ऐड नहीं किया, वो अपने आप जुड़ गए। दूसरा क्या कर सकते हो आप, छोटे जीन्स को ऐड कर सकते हो। ओके, उसके अंदर में। तीसरा क्या कर सकते हो आप, किसी बड़े लॉन्ग चैन को जो है वो उसके अंदर में ऐड कर सकते हो। ये चीज़ें अभी आगे क्लियर होंगी, सब एक ही स्लाइड में क्लियर नहीं हो सकता। ओके, तो अब इन तकनीकों के ज़रिए हम जो है वो कुछ नए चेंजेस ला सकते हैं या फिर जो कुछ पुराने चेंजेस हैं उनको ख़त्म कर सकते हैं। ओके, ये सब काम हम यहाँ पर कर सकते हैं। लाइक मैंने बताया कि जैसे न्यूट्रिएंट का अपटेक बढ़ाना है तो उसके लिए जीन में एडिटिंग करो और फिर कुछ ऐड करो या सब्सटीट्यूट करो और काम हो जाएगा। तो इस तरीके की चीज़ है। अब ये SDN की जो एप्लीकेशन है वो तीन टेक्निक्स के अंदर में वर्क करती है। SDN-1 कहते हैं इसको, SDN-2 और फिर SDN-3। मैं बात करता हूँ पहले कि what is the SDN-1। SDN तो समझ में आया कि ये क्या सिस्टम है, एक कट लगाएंगे और फिर उसको जोड़ेंगे। तो जो कट लगाया, देखो लाइक मैं यहाँ पर ये डीएनए की संरचना बनाता हूँ। ओके, इसके अंदर में मान लो कि प्लांट के अंदर में पेस्ट लगा हुआ है और हमें पता है कि डीएनए का ये हिस्सा जो है वो सड़ा हुआ है। ओके, यानी कि इस हिस्से की वजह से जो है वो आ, कह सकते हैं कि प्लांट में पेस्ट जो है वो ख़त्म नहीं हो रहा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक कट लगाएंगे। कट वगैरह के लिए अलग-अलग प्रोटीन्स आती हैं, लाइक कैस नाइन प्रोटीन हो सकती है। ओके, और भी होती हैं जिंक वगैरह से रिलेटेड, बट उतना डिटेल में नहीं जाना। ओके, तो ये आ, हम ये वाला पार्ट जो है वो इसको यहाँ पर हटा देंगे और हटाने के बाद ध्यान से सुनो, SDN-1 के अंदर में क्या हो रहा है कि इस पार्ट को हटाने के बाद हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, ये पार्ट ऐसे के ऐसे ही अपने आप जुड़ जाएंगे। ओके, तो ये पॉइंट जो है वो SDN-1 के अंदर में है। ये एक ब्रेक लगाता है, यानी कि कट लगाता है, और इसके अंदर में हम किसी भी तरीके का फॉरेन डीएनए ऐड नहीं करते हैं। तो याद रखना इस चीज़ को कि इसमें हमने सिर्फ कट लगाया है, बाकी कुछ भी नहीं किया है। कट लगाने के बाद ये ब्रेक जो है वो अपने आप रिपेयर हो जाएगा, क्योंकि नेचुरल प्रोसेस प्लांट की यहाँ पर चलेगी और प्लांट में जो है वो म्यूटेशन आ जाएंगे, मतलब चेंजेस होंगे। म्यूटेशन का मतलब चेंजेस, ओके। तो चेंजेस तो होंगे, आपने एक पार्ट को यहाँ पर, अ, जो है वो ख़त्म किया है, अ, तो वो पार्ट आपने डिलीट किया है, जिसकी वजह से जीन के अंदर में चेंजेस होंगे और वो चेंजेस जो हैं वो पूरे प्लांट के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। हो सकता है कि वो पेस्ट ख़त्म हो जाए, ये पेस्ट वाला जस्ट एक एग्जाम्पल है, ओके, एक्चुअल प्रोसेस नहीं है। तो ये पॉइंट आप यहाँ पर समझोगे। ये SDN-1 की प्रोसेस यहाँ पर थी। ये नीचे इसकी टेक्निकल डेफिनेशन भी है, इसको, अ, छोड़ो, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये है SDN-1, इसके अंदर में हमने पार्ट्स को जो है वो यहाँ पर तोड़ा और इसके बाद ये चीज़ें जो हैं वो आपस में अपने आप ऐड यहाँ पर हो गई, ओके। तो ये चेंजेस जो हैं वो यहाँ पर हुए हैं, हमने इसमें सिर्फ एक कट लगाया है और ये प्लांट अपने आप यहाँ पर जुड़ गया, कोई नई चीज़ इसके अंदर में ऐड नहीं की गई। तो अगर हम SDN-1 की प्रोसेस को अपनाते हैं तो क्रॉप की यील्ड को बढ़ा सकते हैं, साथ ही साथ उसमें डिजीज़ भी कम लगेंगी, कोल्ड से टॉलरेंस होगा, मतलब ठंडी जगहों पर पौधे को उगाया जा सकता है, ड्रोट का उस पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, ड्रोट टॉलरेंस हो जाएंगी, सैलिनिटी का उस पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अगर SDN-1 changes किए गए तो क्रॉप के अंदर में ये सारी अच्छी अच्छी चीज़ें जो हैं वो हासिल की जा सकती हैं। दूसरा आते हैं SDN-2 के ऊपर, ये क्या है, फिर से वही जो है वो डीएनए बना लेते हैं और इस बार हम क्या करेंगे, मान लो यहाँ पर कुछ गड़बड़ है तो हमने इसको यहाँ पर कट लगाया। मान लो कि हमें जो है वो इसके अंदर में इसकी, अ, अ, यील्ड को बढ़ाना है, ओके, एग्जाम्पल के तौर पर इसकी यील्ड को बढ़ाना है, तो हमने यहाँ पर जो है वो कट लगाया और कट लगाने के बाद इसका ही कोई और हिस्सा जो है वो यहाँ पर ला करके डाल दिया और फिर प्लांट ने उसको सबको जोड़ दिया। तो ये तीन चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर आपस में जुड़ जाएंगी, ओके। तो ये मतलब बहुत सिंपल है, ये इस तरीके से ही आपको समझ में आएगा कि इसी का कोई हिस्सा ला करके यहाँ पर ऐड कर दिया। तो आप ज़रा एक बार लिखी हुई चीज़ों को यहाँ पर देखो, एक ब्रेक लगेगा, एक कट लगेगा और ब्रेक को जो है वो रिपेयर हो जाएगा। रिपेयर तो अपने आप यहाँ पर होगा, लेकिन उसके लिए हमें इसके बीच में सप्लाई करनी पड़ेगी एक, अ, अ, कह सकते हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री एरिया, ओके, कह सकते हैं कि ये, यही जो हिस्सा है ना इस डीएनए का कहीं और का हिस्सा ला करके आपको यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा और ये हिस्सा ऐसा होगा जो कि इसी डीएनए का है और इसी वजह से हम इसको कॉम्प्लीमेंट्री कह रहे हैं, यानी जो इसके अनुकूल हो, जो इसको जोड़ सके, जो इसके जैसा हो, होमोलोगस हो, ओके, तो उसको यहाँ पर ऐड करेंगे और फिर प्लांट इसको रिपेयर यहाँ पर कर लेगा, ओके। तो ये जो हिस्सा यहाँ पर ऐड किया है इसको टेम्पलेट भी कह सकते हैं, ओके, तो टेम्पलेट इसको यहाँ पर कह सकते हैं। इस टेम्पलेट के अंदर में कुछ, अ, एक चैन हो सकती है, होते हैं ना बेस पेयर, ए, एक जोड़ी बेस पेयर हो सकते हैं, या फिर कई सारे चेंजेस यहाँ पर हो सकते हैं जो कि रिपेयर होंगे और फिर प्लांट के अंदर में पूरे प्लांट में जेनेटिक चेंजेस इस तरीके से देखने के लिए अब मिलेंगे। तो इसको जो है वो आप कभी-कभी होमोलॉजी डायरेक्टेड रिपेयर भी कहते हो, क्योंकि इसके अंदर में हमने एक होमोलोगस टेम्पलेट जो कि कहीं और से आया इसी जीन के हिस्से से, उसको यहाँ पर ऐड किया है। ओके, तो ये है SDN-2। अगर हम SDN-2 की प्रोसेस करते हैं तो आप देख सकते हो, ओके, और इसमें हर्बिसाइड से, अ, अ, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा प्लांट को और इसकी यील्ड भी जो है वो यहाँ पर बढ़ जाएगी। बात करते हैं SDN-3 की, तो इसमें क्या सिस्टम है, नीचे जो है वो जीन दिया गया है बना बनाया। इसमें हम क्या करते हैं, मान लो ये हिस्सा जो है वो हमें नहीं चाहिए तो हम इस हिस्से को यहाँ पर कट करते हैं और कट कराने के बाद किसी और दूसरे प्लांट का, ध्यान से सुनो, किसी और दूसरे प्लांट का जो जीन है उसको ला करके यहाँ पर ऐड कर देंगे। ओके, तो यही चीज़ आपको याद रखनी है कि SDN-3 में भी सेम काम होता है SDN-2 की तरह। यहाँ पर हमने कुछ ऐड किया है लेकिन लॉन्गर डीएनए सीक्वेंस इस्तेमाल की जाती हैं और वो भी किसी और जेनेटिक मटीरियल की। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अदर जेनेटिक मटीरियल। हम, अ, SDN-2 में सेम जीन का इस्तेमाल कर रहे थे लेकिन यहाँ पर किसी और जेनेटिक मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, फिर सेल जो है वो अपनी, मतलब जीन अपने आप, प्लांट अपने आप इसको रिपेयर कर लेगा ब्रेक को, और पूरे प्लांट के अंदर में जेनेटिक चेंजेस यहाँ पर होने शुरू हो जाएंगे। तो तीनों प्रोसेस इस तरीके की हैं। सिंपल भाषा में कहें तो SDN-1 के अंदर कुछ ऐड नहीं किया, SDN-2 के अंदर में हमने, अ, उसी जीन का हिस्सा यूज़ किया, और SDN-3 के अंदर में हमने जो है वो, अ, फॉरेन प्लांट का या फॉरेन जेनेटिक, अ, मटीरियल जो है वो यहाँ पर इस्तेमाल किया। SDN-3 को अगर हम यहाँ पर करते हैं तो आप देख सकते हो एक तो लॉन्ग चेन का इस्तेमाल किया गया है, किसी और प्लांट का लॉन्ग जीन यहाँ पर ला करके उसको यहाँ पर ऐड किया गया है और ये इस तरीके से काम किया है। अगर हम ये काम करते हैं तो हर्बिसाइड का कोई फ़र्क हमारे प्लांट पर नहीं पड़ेगा और इसके अलावा उसकी जो न्यूट्रिशन क्वांटिटीज़ हैं वो भी बढ़ाई जा सकती हैं। दिस कॉल्ड बायोफोर्टिफिकेशन, यानी कि न्यूट्रिशन क्वांटिटीज़ को बढ़ाना। ओके, तो ये पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे। अब दिस इज़ द समरी. तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि, अ, ये, ये आप देखो, ये एक जीन था, प्लांट का जीन, जिसके अंदर में हमें चेंजेस करने हैं। इसको हमने पहले यहाँ पर जो है वो कट किया अलग-अलग न्यूक्लियस वगैरह का इस्तेमाल करके, एंजाइम्स वगैरह का इस्तेमाल करके। फिर उसके अंदर में हमने कुछ भी, अ, नहीं किया, सिर्फ एक कट लगाया। कट लगाने के बाद यहाँ पर अपने आप, अ, ये ऐड हो गया, रिपेयर हो गया नेचुरल तरीके से। तो this is called SDN-1। फिर हमने रिपेयर करने के बाद सेम जीन को आप देख सकते हो कि ग्रीन कलर का ही है, तो ये भी ग्रीन कलर का ही जीन हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। तो सेम जीन को हमने जो है वो यहाँ पर डाला और थोड़े से चेंजेस जो हैं वो यहाँ पर कर लिए। This called SDN-2। SDN-3 के अंदर में हम देखो कि ऑरेंज कलर का या येलो कलर का जीन कहीं और से आया होगा, दिस कॉल्ड फॉरेन जीन, उसको यहाँ पर हमने डाला है और रिपेयर करके ऐड कर दिया। This is called SDN-3 और इसके अंदर में हमने, अ, फॉरेन जीन का इस्तेमाल किया है। तो ये अब मुझे लगता है कि प्रोसेस जो है वो सिंपल हो जानी चाहिए।
और SDN-1 के अंदर में हमने कोई फॉरेन जीन का इस्तेमाल नहीं किया, SDN-2 के अंदर में भी हमने कोई भी फॉरेन जीन का इस्तेमाल नहीं किया, जबकि सेम जीन का इस्तेमाल किया है, ओके, या जिसको होमोलोगस टेम्पलेट कहते हैं, ओके, उसका इस्तेमाल किया है। तो इसका मतलब यह है कि इसमें हमने दोनों प्रोसेसेस के अंदर में फॉरेन जीन का इस्तेमाल नहीं किया, do not lead to the insertion of foreign DNA. तो ये जो वेराइटीज़ होती हैं ये किसी भी तरीके से नई प्लांट वेराइटीज़ को नहीं जन्म देती हैं, ये सिर्फ और सिर्फ उसी प्लांट के अंदर में चेंजेस यहाँ पर करती हैं, कोई नई प्लांट वैरायटी नहीं बनेगी। ओके, तो इसीलिए इनको जो है वो जेनेटिकली मॉडिफाइड के अंदर में नहीं रखा जाता। लेकिन जो SDN-3 होती हैं वो नई प्लांट वैरायटीज़ को डेवलप करेंगी, अगर उनके अंदर में जो ये हमने, अ, आप समझो यहाँ पर ये चीज़ ऐड की है ना, ओके, तो ये अगर इसके अंदर में 20 बेस पेयर से ज़्यादा होंगे तब, अ, उसको जेनेटिक, अ, अ, मॉड, अ, जो, अ, कह सकते हैं कि, अ, जेनेटिकली मॉडिफिकेशन ऑर्गेनिज्म माना जाएगा। ओके, तो ये पॉइंट थोड़ा सा याद रखेंगे। अब इसके कुछ, अ, फ़ायदे हैं साइट डायरेक्टेड Nuclease टेक्नोलॉजी के। इसमें जो अनडिज़ायरेबल, अ, प्लांट के अंदर में चीज़ें होती हैं उनको ख़त्म कर सकते हैं, जैसे कि कोई बीमारी लग गई, एंटी न्यूट्रिएंट है या एलर्जेंस है, उनको ख़त्म कर सकते हैं। अ, तो उससे एनवायरमेंटल पोल्यूशन यहाँ पर कम होगा और, अ, क्रॉप की न्यूट्रिशन वैल्यू उसको भी बढ़ा सकते हैं। ओके, लाइक मेज वगैरह के अंदर में ये काम किया भी जा रहा है। और इसके अलावा हम प्लांट की शेल्फ लाइफ को बढ़ा सकते हैं और जो करेक्टरिस्टिक्स हैं उनको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, उसका टेस्ट इंप्रूव कर सकते हैं, उसकी टेक्सचर इंप्रूव कर सकते हैं। लाइक टोमेटो को, अ, इस तरीके से मॉडिफाइड करके इस काम को यहाँ पर किया जा सकता है। अभी आप यहाँ पर गूगल करोगे SDN-1, SDN-2, SDN-3, तो इस तरीके की बहुत सारी इमेजेस आपको सामने देखने के लिए मिल जाएंगी। तो इसको क्लियर कर दूं, जैसे कि, अ, आपने देखा यहाँ पर कट लगाया, कट लगाने के बाद हमने कुछ भी ऐड नहीं किया तो this called SDN-1। अगर हमने कुछ ऐड किया है लेकिन सेम ही जीन है तो उसको कहेंगे SDN-2, और अगर हमने कुछ ऐड किया है लेकिन वो फॉरेन है तो उसको कहेंगे SDN-3। ठीक है, ऐसे ही आपको ये मिल जाएगी, सेम ही इमेज है। यहाँ पर ये कट लगाया, कट लगाने के बाद कुछ भी ऐड नहीं किया, नो टेम्पलेट ऐड, तो ये कॉल्ड SDN-1। ऐड किया है लेकिन सेम टेम्पलेट ऐड किया है, मतलब सेम जीन का हिस्सा यहाँ पर ऐड किया है जिसको होमोलोगस टेम्पलेट, तो उसको SDN-2 कहेंगे। और यहाँ पर अगर हम देखें तो ऐड किया है टेम्पलेट और वो भी फॉरेन जीन ऐड किया है यहाँ पर, तो उसको जो है वो SDN-3 कहा जाता है। बाकी मुझे नहीं लगता इसके अंदर में और डिटेल में जाने की ज़रूरत है। इस डीएनए को काटने के लिए इन सब एंजाइम्स या प्रोटीन्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि ZFN है, ओके, और ऐसे ही आपकी टैलन है, क्रिस्पर कैस नाइन के अंदर में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये सब पॉइंट्स जो हैं वो आपको याद रखने हैं। मैंने इसको समझाने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, हो सकता है आप में से किसी को समझ में ना आया होगा, तो एक बार जो है वो इस वीडियो को फिर से जो है वो आपको यहाँ पर देख लेना है और क्लियर हो जाएगा सब कुछ। ओके, तो, अ, अ, फिलहाल मैं वीडियो को एंड करता हूँ। And this is clear what is SDN-1, SDN-2, SDN-3 और site directed nuclease technology. Thanks for watching, take care.